जैहिंद वेल्कम टू विजयपत एडूकेशन पालूमपूर एक वार फिर से करेंट अफेर के शेशन में आप सभी का हार्दिक स्वागत है आज की इस क्लास में जून दोहजार चोबिस के मंथली करेंट अफेर को हम डिसकस करेंगे यह सभी कोईशन आपके एक्जाम पॉइ क्रेंट एक्जाम रहते हैं हिमाचल के साथ साथ और इनिडिया लैवल के जितने एक्जाम रहते हैं उन सभी के लिए हमारे करेंट में सिंपोर्टंट को以 कोईशन को डिसकस करने वाले हैं हैं सबसे पहले फर्स्ट कोईशन यहां पे दिया गया है रक्षाक शेतर में गंभीर रूप से जलने वाले घाईलों के उपचार के लिए अपनी तरह का पहला तवचा बैंक किस ने शुरू किया है देखी यह मोस्ट इंपोर्टेंट कोईशन है और ओल इंडिया लेवल में जितने एक्जाम होते हैं बेंक इसी लैवल के पूछे जाते हैं तो भारतिय सेना ने अभी हाल ही में पहला तुचा बैंक स्टार्ट किया है जिसमें भारतिय सेना ने सेना अस्पताल में अत्याधुनिक तुचा बैंक सुविधा की प्रापना करने की घोशना की है और जिसमें मुख्य रूप से जो भी गंभीर जलन की चोटे होती हैं उनको उपचार करना होता है तो ये मुख्य रूप से भारती सेना इंडियन आर्मी के द्वारा जो है एक नई मुहीम जो है वो स्टार्ट की गई है नेक्स्ट कोईशन है वर्जिनिया में कॉंग्रेस सीट के लिए डेमोक्रेटिक प्राइमरी किसने जीती है तो उनका नाम है सुहास सुब्रमन्यम इंपोर्टन कोईशन है और इंडिया के अलाबा भी आपके वर्ल लेबल के जो करेंट फेर के कोईशन रहते हैं वहां से भी आपके लिए क्वेशन जो है वो बन सकते हैं बाकि आप डिटेल जो है वहां पर दी गई है वहां से आप इसको कंप्लीट डिटेल में अंडर्स्टैंड कर सकते हैं नेक्स्ट कॉश्टन है किस कंपनी को लंदन में परद्योगे की सेवाओं के लिए ग्लोबल सेंट्रल बै रेंकिंग अवर्ड 2024 प्रापत यह है इंपोर्टेंट कोईशन है और इसी तरीके के कुछ हट कुछ हट के कुछ हिनीक कोईशन जो है वो आपके पेपर्स में पूछे जाते नेक्स्ट है जून दो हजार चोबिस में ओडिशा विधानसभा के अध्यक्ष के रूप में किसे हाल ही में निर विरोध चुना गया है तो उनका नाम है सुर्मा पाधी तो विधानसभा के अध्यक्ष जो है जो हैं मों हिमाचल के भी आपको पता होने चाहिए कोलदीब पठानिय जी और जो हमारे लोकसभा के अभी हाल ही में अधियक्स चुने गए हैं, ओम बिरला जी उनका नाम भी आपको पता होना चाहिए नेक्स्ट कोईशन है, एंटी माईक्रोबियल प्रतिरोध पर टिनिट्री चैलेंज में किस आई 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 टी ने सियुक्त रूप से दूसरा पुरुसकार हासिल किया है अभी हाल ही में आई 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 टी दिल्ली ने अपना जो है वो ये अवोर्ड प्रापत किया है और इसमें मुख्य रूप से जो एंटी माईक्रोबियल रेजिस्टेंस के खिलाफ जो लड़ाई है उसमें इनको प्रोथसाहित करना होता है तो उसके लिए जो है वो एक नई मुहिम चलाई गई थी आई आई टी दिल्ली के द्वारा तो उसमें इन होने जो है वो एक वार फिर से अपना अवोर्ड जो है वो प्रापत किया है नेक्स्ट कोईशन है इनकी भारती लोग परसाशन संस्थान के अध्यक्ष के रूप में अभी हाल ही में किसने तीसरी वार जो है वो अपना पद भार ग्रहन किया है तो उनका नाम है डॉक्टर जितेंदर सिंग डॉक्टर जितेंदर सिंग जो है वो अभी हाल ही में तीसर संस्थान के अध्यक्ष के रूप में वो कार्य करेंगे और उन्होंने अभी कुछ टाइम पहले स्मार्ट सम्मेलन कक्ष का भी उधगाटन किया है आप इसको ध्यान में रख सकते हैं और इंपोर्टिंट की सीरीज जो है वो आप सभी को यहां पे मिलती है नेक्स्ट है परसिद अभिनेता डोनाल्ड सदर्लैंड जिनका हाल ही में निधन हो गया वे किस देश के निवासी थे तो यह कनेड़ा के रहने वाले थे और काफी फेमस एक्टर थे और 88 वर्ष की आयू में इनका हाल ही में जो है वो निधन हो गया है नेक्स्ट कोईशन है जून दोहजार चोबिस में विश वेरेया कॉलेज ओफ इंजिनेरिंग जिसे यू वी-सी-ई के नाम से जाना जाता ह लेड़ाय के पहले निर्देशक के रूप में किसे नियुकति किया गया है तो हाल ही में S3pati जो है वो UVCE के पहले निर्देशक के रूप में जो है वो कारे करेंगे इंपॉर्टेंट है यह कॉश्चन भी आपके लिए नेक्स्ट है क्योंकि निक्तियों से रिलेटेड कॉश्चन आपके पेपर में पूछ जाते हैं नेक्स्ट है जून 2024 में बी रगुनंदन का स्थान लेते हुए जो ट्राई है भारती दूट संचार नियामक प्राधिकरन जिसके अंडर जतने भी हमारे मोबाइल नेटवर्क हैं वो उसके अंडर आते हैं उसके जो नए सचिव हैं वो कौन बनाएगे हैं तो हाल ही में अतुल कुमार जी को ट्राई का नया सचिव नियूक्त किया गया है नेक्स्ट कोईशन ने प्रतिस्थित ब्लू प्लैनेट पुरुसकार दो हजार चोबिस्त जीता है और अलग कोईशन है थोड़ा सा ब्लू प्लैनेट अवोर्ड जो है 2024 यह जीता है जैब विविता और पारिस्थितिक अंतर सेवाओं पर अंतर सरकारी मंच के द्वारा यह पुरुसकार जो है वो जापान में दिया जाता है और इसके तहट पांसो सोरी पांसो नहीं है यह आपका पांच लाख डोलर की राशी जो है वो यहाँ पे दी जाती है नेक्स्ट कोशन है स्री समीर सोमया के स्थान पे आई-म-सी चैंबर ओफ कमर्स एंड इंडस्ट्री के ने अध्यक्ष के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है तो संजे मारी वाला संजे मारी वाला को जो है वो नया आई एम सी के ने अध्यक्ष के रूप में न्यूक्त किया गया है नेक्स्ट कोईशन रहेगा अचार्य लक्ष्मी कांत दिक्षित जिनका 86 वर्ष की आयू में निधन हो गया ये किस भूमी का के लिए मुख्य रूप से जाने जाते थे तो आप यहां पर ध्यान रखेंगे कि ये जो अचार्य लक्ष्मी कांत दिक्षित जीते थे ये श्री राम जनव भूमी पर बने भव्य राम मंदिर के परतिष्था समर्हो के मुख्य पुजारी थे मुख्य पुजारी थे और जादा बिमार होने की बज़ा से जो है वो इनका स्वरगबास हो गया अभी कुछ टाइम पहले और यह आयोध्या के राम मंदिर की प्रांट परतिष्था की भूमिका के लिए जो है वो जाने जाते हैं अंतरास्त्रिय ओलंपिक दिवस किस वर्ष्ष स्थापित किया गया है तो 23 जून को इंट्रेशनल ओलंपिक backside जो है वो मनाया जाता है इसे स्टार्ट किया गया था 1948 में जब इसकी सुरुवात पैरिस के सौरबॉन में हुई थी तब इसे पूरे वर्ड में 1948 से शुरू किया गया था नेक्स्ट हैं पर 63 में विश्व चीकित्सा एवं स्वास्तिखेल कहां अयोजित हुए हैं तो यह वह हाल ही में लो सेंट में वह चुट किये वह था Il future दियुकित्सा एवं स्वास्तिखेल आयोजित हैं면 ऐ ही नेक्स्ट कॉर्शन रहे अमित्षा द्वारा किस हवाई अड़े पर फास्ट रैक immigration का उधगाटन किया गया है जिसे FTI TTP के नाम से जाना जाता है तो इंद्रा गांदी अंतरास्फिर हवाई अड़ा जो की नई दिल्ली में है 22 जून को केंद्री ग्रेह मंतरी और सहकारिता मंतरी श्री अमित्ष सहाजी ने इसकी शुरुवात जो है वो की है नेक्स्ट कोईशन रहेगा अताल्या में तीरंदाजी विशो कप चरण तीन में इटली के माउरो नेस्पोली को हराकर कांसे पदक किसने जीता है तो धीरज बोमा देवरा के द्वारा ये कांसे पदक जीता गया है वहारती मिश्रे ततीरंदाजी दलने विशो कप के तीसरे चरण में वो बहतर परदशन किया और मेक्सिको को हराकर कांसे पदक अपने नाम किया नेक्स्ट कोईशन रहेगा उप्भोगता मामले मरिनाल कुमार दास जी को जो है वो उप्भोगता मामले खा दे और सारवजनिक वित्रण मंत्राले के तहत इसमें निर्देशक के रूप में जो है वो न्यूकत किया गया है तो देखिए न्यूकतियों से रेलेक्टिड कोईशन मोस्ट इंपोर्टेंट आपके लिए रहेगा नेक्स डिजिटल परिवर्तन के नेतर्तिव में अभी हाल ही में किस कंपनी ने पी एस यू पी ए एस यू नेतर्तिव और उतक्रिस्था पुरुसकार दोहजार चोबिस जीता है तो हाल ही में टी एच डी एल टी एच डी एल के द्वारा जो है ये पुरुसकार जो है वो जीता गया है विज्ञान प्रिद्धोगे की प्रिद्वी विज्ञान परधान मंत्री कार्या ले और शिकायत लोग शिकायत एवं पैंशन परमानूर्जा अंतरिक्ष राजय मंत्री डॉक्टर जितेंदर सिंग ने डिजिटल परिवर्तन में नेतर्तिव किया और उनको जो है वो टी एच सी टी एच डी सी इंडिया लिमिटेड को जो है वो बहतर परदर्शन करने के लिए ये अवोर्ड जो है वो दिया गया है next question sports related रहेगा Spanish Grand Prix 2024 में season की अपनी सातमी जीत किसने हासिल की है most important question रहेगा देखिए सातमी बार ये जीत हासिल हुई है और max वेर स्टिपेन के द्वारा ये जीत हासिल की गई है नेक्स्ट कोईशन रहेगा अठार में M.I.F.F. 2024 में सरफ्टेस्ट बिद्चितर के लिए किस भारती फिलम ने गोल्डन कौच पुरुसकार जीता है तो उस फिलम का नाम रहेगा तक गोल्डन थ्रेड गोल्डन थ्रेड को जो है अबोर्ड दिया गया है नेक्स्ट कोईशन का इंग्लिश यूवा पुरुसकार का कौन है तो अभी हाल ही में हoo साहित्यप्गें की लिए जो है और उसमें अंग्रेजी के लेखिका ज वेशानी और हिंडी के लेखक हैं गोरभ पांडे हिंदी के लेखक हैं गोरभ पांडे और के विशाली उनको जो है यह अवोड दिया गया है इसके सहथ 23 लेखकों के नाम की घोशना की गई है जिनको यह युबा पुरुषकार से सम्मानित किया गया है नेक्स्ट कोशन है साहित्य अकाडमी के कार्यकारी बोड के अध्यक्ष कौन होंगे उनका नाम रहेगा श्री माधव कोशिक यह अभी हाल ही में जो है वो साहित्य अकाडमी के कार्यकारी बोड के अध्यक्ष के रूप में न्युक्त किये गए हैं नेक्स्ट कोशन है हिंदी कि उबापुरुसकार का विजयता कौन है देखिए अभी हमने डिसकस किया गोरब पांडे यहां पर आपका यह कोईशन था इंगलिश के के विशाली और हिंदी के गोरब पांडे उसके साथ साथ 23 अन्य लेखकों को भी जो है वो यह अवोर्ड जो है वो दिया गया है नेक्स्ट कोईशन है अंतरास्ट्री नाविक दिवस कब मनाया जाता है तो 25 जून को मनाया जाता है इसकी शुरुआत जो है वो 2010 में जो है वो की गई थी नेक्स्ट कोईशन रहेगा भारत के पहले AI समर्पित संस्थान यूनिवर्सल ए यूनिवर्सटी के कुलपती के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है तो इनका नाम है साइमन मैक ऑप्शन नमबर सी साइमन मैक जो है वो राइट अंसर रहेगा भारत के पहले आर्टिफिशल इंटेलिजेंस यूनिवर्सटी के पह हाल ही में किसके द्वारा की गई है तो जो केंदरी स्वास्तेवं परिवार कल्यान मंत्री है अभी हाल ही में बने हैं जेपी नड़ा जी जगत प्रकाश नड़ा जी उन्होंने 24 जून को अधिकारों की सार भूमिक घोष्णा को आकार देने में महतपूर्ण भूमिका के लिए यूएंजी ये अधियक्स डेनिस फ्रांसेस द्वारा कि से सम्मानित किया गया अभी हाल ही में हंसा महता को जो है सम्मानित किया गया है 25 जून को कूट नीती में महिलाओं के लिए अ अंत्राश्ट्री दिवस के अपसर पर इन्होंने इनको सम्मानित किया है इंके द्वारा एक बात कही गई है कि सभी मनुष्य को सभी मनुष्य में बदलकर अधिक समावेशी भासा सुनिश्चित की है और ताकि भारत में या पूरे विश्व में महिला के अधिकारों की एक पर ना हो पाए नेक्स हाल ही में किस देश ने चंदर्मा के सुदूर भाग से पहली बार नमूने लाने की उपलब्दी जो है वह हासिल की है तो वह देश है चीन चीन ने अभी हाल ही में चांग A6 मिशन के तहत चंदर्मा के सुदूर भाग से पहली बार नमूना जो है वो लेके आए हैं और ये चीन के द्वारा जो है ये उपलब्दी जो है वो हासिल की गई है नेक्स्ट कोईशन रहेगा टीटवंटी अंतरास्ट्रिय में दो दो सो चक्के लगाने वाले पहले बल्लेवाज कौन बने हैं तो वो रहेंगे रोहित शर्मा और आप सभी जानते हैं कि हाल ही में अभी टीटवंटी विशोकप जो हुआ है उसमें भारत जो है वो क्या रहा ह है विजेता रहा है तो भारत ने टीटवंटी विशोकप जो है वो अपने नाम हासिल किया है नेक्स्ट है जून दो हजार चोबिस में न्यू इंडिया इंशॉरेंस कंपनी का CMD किसे न्युक्त किया जाएगा तो इसके जो नए अध्यक्ष और प्रवंद निर्देशक जो आपको पता होना चाहिए गिरिजा सुबरमन्यम जो है वो इसके ने जो अध्यक्ष है वो रहेंगे नेक्स्ट है किस मंत्राले ने SBM U 2.0 के अंत्रगत सफाई अपनाओ बीमारी भगाओ की शुरुवात जो है वो की है तो इसका जो राइट अंसर रहेगा वो है आवसन एवं शहरी कार्यमंत्राले के द्वारा इसकी शुरुवात की गई है एक जुलाई से इकतिस अगस्त दोहजार चोबिस तक इसकी शुरुवात जो है वो की गई है एक जुलाई दोहजार चोबिस से इकतिस अगस्त दोहजार चोबिस तक सफाई अपनाओ बीमारी भगाओ इसकी शुरुवात जो है वो की गई है नेक्स्ट कोशन है भारत के पहले जर्नल उपेंदर जी थे जिनका कारेकाल जो है वो 30 जून को जो है वो complete हो रहा है और 30 जून के बाद जो है वो भारत के ने उपसेना पर मुख राजा सुबरमनी होंगे नेक्स्ट कोईशन है क्रिकेट दिगज डेविड बॉर्नर ने टीटोंटी विशुकप दोहजार चोबिस से बाहर होने के बाद अंतरास्टी क्रिकेट से सन्यास लेने की घोशना कर दी है ये किस देश के रहने वाले हैं तो ऑस्ट्रेलिया के निवासी ऑस्ट्रेलिया टीम क क्रिकेट से सन्यास लेने की घोशना कर दी नेक्स्ट कोशन है कोडी कुनियल सुरेश के विरुद चुनाव लड़कर ध्वनीमत से अठार्मी लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में किसे न्युक्त किया गया भी मैंने आपको बता दिया था ओम बिरला जी तो ये विजेपी के वरिस्ट नेता है ओम बिरला एक वार फिर से जो है वो अध्यक्ष पद के रूप में जो है वो चुने गए हैं राज स्थान के कोटा से तीन बार भाजपा के सांसद रहे हैं पिछली बार स्थार्मी लोकसभा में भी ये लोकसभा के अध्यक्ष रहे थे और इस बार एक पर फिर से जो है वो लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में ने चुना गया है नेक्स्ट है चीनिय और जयाविंधन क्षेतर के मुद्धों पर ध्यान के इंद्रित करने वाली 64 एस ओ परिशद की बैठक 27 25 से 27 जुन 2024 तक कहां पर आयोजित की जाएगी तो अभी हाल ही में 64 इंटरनाशनल जो हमारी शुगर इंटरनाशनल शुगर और्गेनाइजेशन है उसकी जो बैठक है वो नई दिल्ली भारत में आयोजित जो है वो की जारी है इसमें मुखे रूप से 30 से अधिक देशों के प्रतिनिधी जो है वहां पर शामिल होंगे नेक्स्ट है किशोर पोलु दासु के स्थान पर SBI जर्नल इंशॉरेंस के नए M.D. जो है वो कौन बनाये जाएंगे परवंद निर्देशक जो है वो किसे अभी न्युक्त किया जाएगा तो नवीन चंदर जहा को SBI जर्नल इंशॉरेंस कंपनी लिमिटेड जो है उनके नए परवंद निर्द परवंदेशक जो है वो नवीन चंदर जहाजी जो है वो बनेंगे नेक्स्ट कोईशन है हाल ही में डव्ल्यू टीटी कंटेडर लागोस टूर्नमेंट जीतने वाले जीतने के बाद महिला एकल टैनिस टेबल टैनिस में मनिका बत्रा को पचाड कर करियर की सर्व स्रेस्ट विश्व रैंकिंग 24 वी किसने हासिल की है तो अभी हाल ही में रिजा अकुला जहां वो यह रिजा अकुला ने जो है यह 24 मी रेंक जो है वो हासिल की है तो देखी स्पोर्ट से रिलेटिड कोश्चन भी कुछ अलग लेबल के यूनीक लेबल के आप से पूछे जाते नेक्स है पेरिस ओलंपिक में डे अब देखी साज में भारत का प्रतिनित्य करने के लिए भारती घुड सवारी महासंग के द्वारत किसे चुना गया है तो अनुष अगरवाल जी को अभी हाल ही में जो है वो एशियाई खेलों में पदक जीता है अनुष अगरवाल ने तो उनको पैरिस ओलंपिक के लिए जो जो है वो उनको घुड सवारी महासंग के द्वारा जो है उनको भारत का प्रतिनित्य करने के लिए जो है वो चुना गया है नेक्स्ट कोशन रहेगा महिला T20 विशो कप सोरी एशिया कप महिला T20 एशिया कप 2024 से पहले महिला क्रिकेट टीम का मुख्य कोच किसे न्युक्त क किया गया था पाकिस्तान के द्वारा तो मुहमद बसीम इसका जो है वो राइट आंसर रहेगा नेक्स्ट कोशन है पहला अंतराष्टी डेरी फएडरेशन आईडिया एशिया प्रशांत सिखर सम्मेलन कहा यह उजित किया जा रहा तो यह कोची में यह उजित किया जा रहा इसका योजन भारत सरकार के मतस्य पालन पशुपालन डेरी मंत्राले और रास्टी डेरी विकास बोड के द्वारा जो है वो सियुक्त रूप से इसका योजन किया जा रहा है नेक्स्ट है किस भारति क्रिकेटर का प्रोफेशनल गॉल्फ टूर आफ इंडिया का चुना गया है तो देखिए इंपोर्टेंट कोईशन है और भारति क्रिकेटर को प्रोफेशनल गॉल्फ टूर आफ इंडिया का अध्यक्ष चुना गया है कपिल देव को कपिल देव को जो है वो यह नया अध्यक्ष जो है वो चुना गया है महान क्रिकेटर है गॉल्फ के आउट्लुक प्लैनेट सस्टेनेविल्टी सम्मिट एडवांस 2024 में किस PSU को सस्टेनेबल गवर्नेंस चैंपियन अवोर्ड से सम्मानित किया गया है तो अभी हाल ही में जो है वो गोवा शहर में यह आयोजित हुआ था Central Public Central Enterprise के लिए पहला आउट्लुक अवोर्ड जो है वो आयोजित किया गया और भारत Electronics Limited को यह अवोर्ड दिया गया है नेक्स्ट है इंडिया बुलियंस ज्वैलर एसोशेशन का नेया उपाध्यक्ष किसे न्युक्त किया गया है तो उनका जो यहां पे नाम है वो है मोहित कंबोज मोहित कंबोज को जो है वो नया अध्यक्ष के रूप में न्यूक्त किया गया नेक्स्ट है पेरिस ओलंपिक के लिए भारती टीम का कप्तान किसे न्यूक्त किया गया हर्मन प्रीत सिंग जी को जो है वो भारती होकी टीम का कप्तान जो है वो न्यूक्त क स्टेशन के लिए यू एएस डी और्विट वीकल विक्सित करने के लिए किस कंपनी को चुना है तो स्पेस एक्स को जो है चुना गया है नासा के द्वारा नेक्स्ट है दो हजार में परतिस्थे पैन क्विटर पुरुषकार दोहजार चौबिस से समानित किया गया है यह नोबल पुरुषकार विजेता भी है और इनको जो है यह पुरुषकार से समानित किया गया है नेक्स लास्ट कोईशन रहेगा वियापक कानूनी जानकारी परदान करने के लिए अभी हाल ही में railway सुरक्षा बल रपीएफ के द्वारा जो है वो लॉंच किया गया है जो रपीएफ के महानिर्धेशक है उनका नाम है मनोज यादव और उनके द्वारा जो है वह इस एप को लॉंच किया गया है संग्यान एप को और इसमें मुख्य रूप से व्यापक कानू जानकारी जो है वो समंदित दी जाती है इसके साथ साथ इस PDF में आप वन-liner questions को भी अपने according जो है वो discuss कर सकते हैं उनको read आप कर सकते हैं जो भी हमने अभी तक question discuss किये हैं description के साथ उनके लिए आप यहां पर वन-liner form में अपना एक mock test जो है वो आप लगा सकते हैं जितने भी अभी हमारी question थे उसमें बिल्कुल same question जो है वो आपके लिए रहेंगे लेकिन आपके लिए वन-liner question में रहेंगे इसके साथ साथ जो भी हमारे English medium के student रहेंगे तो उनके लिए भी यहां पर इस PDF में तो June 2024 की यह same जो आपके अभी हमने हिंदी के question discuss किये वह same आपके English medium में भी आपके लिए प्रोवाइड करवाएगे हैं तो यह PDF आपको हमारी application विजेपत government exam preparation के उपर जो है वो आपको मिल जाएगी और प्ले स्टोर से आप इसको easily download कर सकते हैं registration कीजिए और वहां पर login करने के बाद आप करंट फियर के section में जाएंगे तो free of course आपको monthly and daily basis के उपर आपको current fair की PDFs and video जो हैं वो आपको मिल जाएंगे अगर आपको और extra जानकारी अगर आपको चाहिए हमारे courses से related हमारे apps से related तो आप इस दिये गए इस number के उपर आप contact कर सकते हैं जल्दी एक नई class के साथ में आप से जुड़ूंगा तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए अपनी त्यारी आप बिलकुल महनत बिलकुल लगन के साथ आप कीजिए जल्दी नई class के साथ मैं आप से जुड़ूंगा तब तक के लिए जै हिंद जै भारत जै हिमाचर